प्रेंड्स आज के इस वीडियो सेशन में हम कवर करेंगे आज एक बहुत इंपॉटन डॉपिक आप से शेर करने वाला हूँ ट्रैकिंग टांप्लेट्स के उपर इसमें मैं आपको न्यू अप्डेट भी सिखाऊंगा कैसे अब आपको ट्रैकिंग टांप्लेट्स क्रियेट करना है आज पर न्यू अप्डेट वो तो रह गई रहेगा क्योंग अभी लेटेस वीडियो बना रहा हूँ साथ-साथ आपके लिए ट्रैकिंग टांप्लेट्स इस point से helpful रहेगा कि अगर आपको track करना है अपना data Google Analytics में जो कि आप में से maximum लोग का concern रहता है आप में से कई सारे लोग मुझे WhatsApp, Mail करते हैं मेरी mail ID पे कि sir हमारा data analytics में track out नहीं हो रहा PPC का जो paid marketing का आप करते हैं तो हम क्या गलत tracking templates बना रहे हैं या जो मैंने पहले की वीडियो अपने चैनल पर अप्लोड करी ही है tracking templates की उसी format को use करना है तो अब जस्ट पताना चाहूँगा कि जो अब new method यूज़ कर रहे है tracking templates का using new update वही लोग proper data track कर पाएंगे analytics में अगर आप नहीं कर रहे हैं अगर updates के according tracking template को modify तो आप data analytics में track out नहीं कर पाएंगे properly paid marketing का तो क्या हो नए update है मैं अभी एक live काम कर रहा था company के लिए अपने client के लिए analytics का integration वगरा तो मेरा सारा complete हो चुका है अब मैं tracking template update कर रहा था तो मुझे लगा आप लोगों के लिए इस पे एक lecture मुझे लाना चाहिए क्योंकि काफे time से मैंने कोई lecture share नहीं करा और as usual जो भी lecture लगोंगा तो उसमें आपको सीखने के लिए for sure 100% मिलेगा कुछ नया सीखेंगे जिसको आता भी होगा वो आज नया सीख के जाएगा ठीके सबसे पहले एक चीज मैं आपको बता दूँ यहां पे जो भी tracking template का new update है इसके according पहले मैं आपको लिख देता हूँ फिर आपको बताता हूँ campaign id और ad group id अब google क्या करेगा google analytics में जो भी data आपका track out करेगा specifically google ads का ppc का तो वो करेगा on the basis of campaign id और ad group id आप में से mostly लोग जो already experience लोग है professionals हैं अच्छे level पर काम कर रहे हैं काफी हैर्स से काम कर रहे हैं ppc में वो mistake यह कर रहे हैं वो campaign और ad group ही use करते हैं वो id यूज नहीं करते अब यह id का concept as per new updates के हिसाब से मैं आपको बता रहा हूँ अब यह id पहले आपको कहां मिलेगी पहले हम वो देख लेते हैं पूरा formula live लगा के दिखाऊंगा live account में ताकि आपको पूरा execution a to z complete है और किसी की help न लेनी पड़े नहीं आप मुझे ज़्यादा distract करेगी sir data नहीं आरा आप खुद से उसको sort कर ले अपने level पे तो चलिए सबसे पहले मैं आपको campaign id और ad group id इनी का role जादा है पहले मैं आपको यह दिखा देता हूँ फिर formula बनाते वे हर एक चीज step by step आपको समझाऊंगा best execution आपको बताऊंगा shortcut execution बताऊंगा सबसे पहले देख रहे हूँगे आप मैं google ads account में हूँ थोड़ा zoom कर लेता हूँ और आप देख रहे हूँगे अलड़ी campaign चल रहा है integration मैंने बता दिया अलड़ी मेरा हो गया analytics का client के साथ अब क्या है कि सबसे पहले मैंने क्या कर रहा है आप यहाँ पर कर रहे हूँगे मेरे कॉलम आ रहा है campaign ID का और एक number यहाँ पर आ रहा है जो कि मेरी campaign ID आप बोल लीजे campaign ID है अब यह आप कैसे देखेंगे तो आपको पहले तरीका बलाए तो मेरा तो column enable है लेकिन आप कैसा highlight करेंगे अपने column को आपने columns में जाना है modify columns में जाना है और यह part होता है attributes का इनको हम बोलते है attributes जो उपर आप columns देख रहे हैं यह सारे हमारे attributes है तो attributes में जाना है देखने campaign ID को मैंने already check box पर टिक करा हुआ है means यह मेरा attributes में highlighted रहेगा columns में और इसको मैं apply कर दूँँगा apply वैसले नहीं कर रहा है क्योंकि already लगा हुआ है आप समझ गया हूँगे तो आप apply कर दीजिए अगर आपने नहीं लगया तो मैं इसको cancel कर रहा हूँ अप जैसी मैंने इसको लगया तो मेरे आपी campaign ID आ जाएगा आप जब मैं Google Analytics में integration के बाद अपना data देखूँगा तो वो मुझे campaign की ID wise बताएगा कि इस ID से इतने जो भी XYZ आगे clicks आए है कौन सी add है कौन सा add group है वो भी हम आगे देखेंगे तो मुझे campaign की मोटा मोटा पहले initially overview बता रहा हूँ वो मुझे ये ID बताएगा उसके बाद second point हम land करेंगे add groups में पता ही होगा आपको तो add groups में भी ऐसी मेरी add group ID आएगी अब आप निकालेंगे कैसे same way format में column में जाएए modify column में जाएए attributes में जाएए आपको मिल जाएगा ठीक है अब एक चीज़ और notice करिए add group ID हरे का अलग अलग है कोई भी चीज़ इसमें similar नहीं होता तो अगर आप analytics में यह देखेंगे कि भाई आपको इस particular number से क्लिक आ रहा है means यह यह वाला add group है जिस पे आपका यह number है तो यह number हो आपको means number से better आप बोलें इसको ID मैं correct करता हूँ तो जो यह ID ही वहाँ पे show करेगा analytics में means इस add group से आपको यह click आए तो वो आपको ID दिखाएगा ID में कौनसी add है कौनसा keyword है वो भी हम आगे चीज़े करेंगे लेकिन जस्ट मैं पहले आपको ID का कौनसे बता रहागा अब आता है इसका execution कैसे करना है tracking template का वो भी थोड़ा advance और shortcut way में जो की कम time में आप fast काम कर ले सारे add groups में एक बार ही में आप tracking template लगा दे ताकि किसी भी add group से जो भी clicks आ रहे है जो भी conversions आ रहे हैं जो भी average CPC आ रहे है जो भी metrics है आपके वो आप analytics में easily pull out कर ले और data महाँ पे देख ले तो अब यह कैसे करेंगे चलिए वोम देखते तो हमने जाना है campaign की settings में तो मैंने settings में क्लिक करा अब मैं आगे campaign की settings में देख रहे होगे campaign की settings है अब मैं यहाँ पे जा रहा हूँ additional settings में यह थोड़ा hidden feature होता है तो यहाँ पे लगाए campaign पे लगाने का reason ही है आप समझ गए होगे आप लोग तो काफी already experience लोग मेरा content देखते campaign level पे लगाने का reason ही है कि जितने भी आपने ad group बना रखे हैं 8 ad groups, 10 ad groups, 15 ad groups या 100 ad groups उन सब पे वो apply कर देगा एक जगा से campaign से campaign होगा पेरेंट, ad groups होगा आपके चाइल, तो जब पेरेंट पे लगा जी है तो सारे चाइल आपने cover होगा तो इसका reason है हमारा campaign पे लगाने का campaign, URL option इसको add URL option भी बोलते हैं campaign URL option भी बोलते हैं tracking templates भी बोलते हैं आप लोग mostly जो SEO वाले मेरा content देखते हैं digital वाले, तो आप लोग use करते हैं उसको बोलते हैं आपका जो automatic वो tool आता है आपका URL builder form आप लोग वो use करते हैं जिसमें आपके source, medium अगरा बनते हैं उससे better होता है ये tracking template अगर आप देखें तो ये manual execution होता है तो आप इसको ज़्यादा use में लें रादर देन आप उसको बोलते हैं आपका जो URL tracking के लिए आप लेते हैं अपने जो बनाते हैं आप उनको थोड़ा कम use करें builder forms को PPC में आप ये वाले tracking template जादा use करें जो nanolyum बनाते हैं अब यहाँ पर tracking template में मैं formula लगाँगा देखें यहाँ पर आप इसका जो formula लगाँगा पहले मैं आपको notepad में formula बना देता हूँ और यहाँ पर पूरा सिखा देता हूँ फिर उसके बाद उसको copy paste करके महाँ पर डाल देंगे और save करके errors आये नहीं आये कैसे find करना है वो मैं सब आपको बता दूगा ठीके तो आप सबसे पहले क्या करते हैं हम लगाते curly braces open close थोड़ा ध्यान से सुनना sorry मैं कई बार repeat कर देता हूँ लेकिन इसलिए करता हूँ तो क्या आप लोग फिर query लेकर आते हैं तो मुझे लगता है की चीज़ बताईए फिर वही कलती होगी तो इसलिए मैं एक बार repeat कर देता हूँ यह है curly braces square bracket नहीं है curly braces लगाने आपको open close और इसके बीच में लिखना है lpurl lpurl लिखना है और एक बात का और ध्यान रखना यह सारा sentence case में रखना है मतलब small orders में रहेगा small characters में आपको लिखना है कोई भी capital वगारा मत use करना ठीक है कर भी लेंगे कोई problem नहीं लेकिन हम recommend नहीं करते सब sentence case में small में रखना title case में लगाने की कोशिश मत करना कोई problem नहीं होती लेकिन मत लगाना है avoid करना ठीक है लाइनिंग पेज यॉरल है लाइनिंग पेज यॉरल है लाइनिंग पेज यॉरल इसका मतलब क्या है कि कोई भी आपका ad group है हो सकता है आपने अलग अलग landing page दे रखे हो हो सकता है शिमला ad का लगो मनाली ad का लगो hotels का लगो, resorts का लगो मैं example ले रहा हूँ आपका तो landing page हो सकता है मेरे अलग लगो तो google क्या करेगा जिस पी ad पे आपका click होगा google पे suppose आप आया आपने google पे कुछ भी keyword डाला मेरे ad पे click कर दिया तो click करने के बाद जो भी landing page open होगा जिस पे आप land करेगा जो user land करेगा जिस पी page पे तो वो landing page मेरा automatically google track out करके यहाँ पे डाल देगा मतलब हम एक variable बोल लिजे इसको curly braces को मतलब आपका यह variable है path है कि जिस ad पे click होगा उसका URL यहाँ पे डाल दे क्योंकि हमें क्या पता है इतना ad group नम कौन सा add को कौन सा URL यूज़ कर रहे है तो वो automatic डाल देगा तो आपने सिर्फ इसी को लगाना है google आपका landing page कौन सा है वो track out करके आपको analytics में खुझ से बता देगा तो यह होता है variable बोलते है इनको curly braces को open close को और उसके बीच में जो आपने input दिया है क्या track करना है variable में वो है landing page URL जो आपके add में होता है I guess थोड़ा समझ में आपको आगया होगा अब हम आगे बढ़ते है अब next आपको लगाना है m% sign यह sign जो है space को cover करता है क्योंकि इस में tracking template में कहीं भी आपका space नहीं आता वो count नहीं करता है space को वैलिड भी नहीं होता है space आपका तो space को kill करने के लिए हम use करते है m% sign जो की part होता है आपका कहले जिए as a separation हम consider करते हैं इसको as a separation अब हम यहापे लगाते है source पूरा देखीगा मैं पूरा बता रहा हूँ आपको सबसे shortcut है सारे ad group का बर source is equal to google मतलब पता ही है आपको कि आपको source क्या है गूगल है आपका आप गूगल से सारा traffic ले रहे है google ads में तो source आपने लगा दिया google क्योंकि मेरी search ad है तो google पर ही चलती है आपको पता है तो google ले लिया मैंने ठीक है direct link दिया command दे दी मैंने कि वहाँ पर दिखा दे ना कि google सारा traffic analytics में m% medium is equal to मेरा है ppc मतलब मैंने किस medium सा है हूँ google से मेरा paid ad पे click है organic तो है नहीं न तो मेरा paid ad पे click है तो मैं दूगा ppc यतना तो मुझे पता है तो यह manually दूगा ताकि analytics में दिखा दे आपका medium है ppc और source है आपका google जैसा builder form में use करते है source medium आप में से mostly लोग SEO वाले है आपको यह terms पता है builder form की है तो चलिए यह है यह हमारा manual है वो हमारा automatic होता है builder form ठीक है अब फिर लगाते है m% मतलब अगला command देना है tracking template के लिए तो m% is for separation ठीक है आप यहाँ पर लगाना है में सबसे important campaign id is equal to curly braces open close again curly braces है square bracket नहीं है campaign id spelling देख लीजिए गागर गलती होती है तो कोई बात भी आप लोग कर हाँ मेरा spelling गलत हो गया आप देख लीजिए गा तो यह मैं paste भी करूँ अभी campaign id is equal to curly braces campaign id अभी campaign id में जो भी campaign से मेरा click आएगा बना जो भी मेरा campaign है उसमें जो भी ad groups में add हैं जिन पर clicks होंगे तो मुझे बता देगा इस campaign से आए तो campaign का नाम नहीं देगा वो मुझे id track करके देदेगा आप लोग गलती क्या कर रहे थे tracking में आप लोग लगा रहे थे इसके बिना पहले बताए तो आप लोग कर रहे थे ऐसे गलब नहीं थे पहले ऐसी होता था मैं भी ऐसी करता था लेकिन आप इसके through data नहीं है क्योंकि update बदल गया new update आगया कि google id के through track करेगा dv360 भी google सारा id के basis पे काम करता है तो same concept उसमें google के लिए भी launch करें तो आप जिदना भी data आप analytics में track out करेंगे वो आपका id के basis में होगा तो ये concept पहले था अब नहीं है तो ये इस new update id is equal to curly braces id अब वो number देगा आपको campaign का नाम नहीं देगा ठीक है m% फिर लगाना है हमें add group क्योंकि add group भी तो track करना है हमने add group id जान रखना आप लोग पहले करते थे add group is equal to curly braces add group अब is equal to curly braces open close add group id देख लिजे add group id जैसा आप पहले आप input दे रहे जैसा पहले आप input दे रहे उसके अंदर जो value आएगी वो भी as it is ही आपको डाल ले और यह curly braces का मतलब है यह variables है यहाँ जहाँ पर लगा रहे है मतलब यहाँ पर value google को आप command दे रहे हैं कि वो डालेगा किस add group पे click आया किस add group की add के keywords के through वो आपके user ने add पे click करा उस add group की ID वो डाल देगा कि भाई इस add group ID से आपके 15 click आया है और दो conversion है तो आप वो track out कर लेगे मेरा कौनसा add group की ID है Google Ads में अपने Google AdWords के account में ID wise ठीक है तो यह लगाना जुरूरी है curly braces means Google input देगा आपको आपके account को monitor कर गए M% और यह है आपका device is equal to इसको भी देदीजे आप curly braces device device का मतलब है कि computer से click आया है tablet से आया mobile से आया तो value ऐसे देगा आपको analytics में ऐसे देगा C या फिर आएगा आपका T या फिर आएगा M C stands for computer समझ जहिएगा T आया तो stands for tablet M आया तो stands for mobile यह आप समझ जहिएगा आपकी जो reporting आएगी acquisitions में आप देख लीजेगा ठीक है M% उसके बाद आपको लगाना है keyword is equal to curly braces open close small में लिखना है keyword ठीक है यह भी small में लिखना है कहीं caps ना नहीं small में है ठीक है ज्यान रखना ज्यान रखना हमने से कहीं लोग मेरे को जब mail कर रहे थे कि sir हमारा reports नहीं आ रहा यह formula मुझे drop कर रहे थे तो keywords लिखावा था कहीं सारे लोगों ने ऐसे तो यह गलत है keywords नहीं होता आप Excel uploads भी करते हैं कुछ भी काम करते है keywords कहीं भी नहीं होता याद रखना Google Ads में keywords कहीं भी नहीं होता S word last में कहीं नहीं होता तो mind से ही निकाल दो keyword is equal to curly braces keyword तो यह हमारा पूरा formula बन चुका है without space कहीं पे भी space नहीं आया अब इसके बाद हम करते हैं इसको copy और tracking template में paste डाल दिया अब इसको paste करने के बाद आप इसको कर दीजिए save और यह आपका implement हो गया देखें save कर दिया मैंने tracking templates में तो यह हमारा implement हो गया अब इसके लिए ध्यान क्या रखना है आपको एक छोटा analytics account को link करना बहुत ज़रूरी है Google AdWords account से और आपके जितने भी import side matrix data होते उनको भी आपको enable रखना ज़रूरी है अगर आपका data ही AdWords से आप analytics में नहीं लेके जाएंगे तो यह tracking template कैसे काम करेगा तो जितने भी side matrix आपके data होते उनको आपको जो है आपको enable करना पड़ेगा on करना पड़ेगा उन सब की settings तभी यह data आपका जो है track out होगा इस चीज़ का आपको थोड़ा से ध्यान रखना है कहीं आप यह गलती ना करे तो फिर यह काम नहीं करेगा अच्छा friends यह तो था tracking template के उपर अब एक चीज़ और आपको बता दू मैंने DV360 की भी trainings अब start कर दी है 20th of September इस month 20 अरिक से 20th of September से मैं अपने DV360 The Trade Dex इन सब की भी जो trainings है वो start कर रहा हूँ मैंने recordings भी start कर दी है कुछ मैंने live lectures भी अपने record कर दी है बट इस सारा content मेरा private रहेगा public में मैं इसको release नहीं करूँँगा क्योंकि थोड़ा confidential content है तो अगर कोई सीखना चा रहे है programmatic DV360 बहुत trending है आजकल PPC के JDs के साथ DV360, The Trade Dex इन चीज़ों पर भी requirement मांगते है तो मैं काफी detailing in depth के साथ उन पर lectures बना रहा हूँ मैंने काफी time से तकरीबन एक साल से उस पर काम कर रहा था इसके पाट अगर कोई भी doubt आता है इस topic में तो यह मेरा number है आप मुझे call कर सकते हैं WhatsApp कर सकते हैं या मेरी mail idea रहूल PPC expert आप मुझे mail भी कर सकते हैं बट जितना मैंने बताया अगर आपने इसको सही से कर लिया तो आपको मुझे content करने के जरुदनी पड़ेगी आपका जो analytics data जो आपका Google Ads का track out होगा बिल्कुल accurate और correct होगा और यह मेरी website है pp6wordclasses.com तो number तो आप already लिखी दिया अगर आपकी कोई doubt को रही है तो आप मुझे WhatsApp वगरा कर सकते हैं अगर call ना करें पहले WhatsApp कर दें तो मैं आपको time देखे खुद बता दूँगा कब आप मुझे call कर ले तो चीज़े मैं आपको clear कर दूँगा अधरवाईस आप मुझे mail कर सकते हैं मेरी mail ID पर तो फिलाल इस lecture में इतना ही था ही मेरे वीडियो में मिल जाएगी और थोड़ा advance ही मैं सिखाने की कोशिश करता हूँ इसरह थोड़ा late हो जाता हूँ basic से जादा आपको मैं नहीं नहीं चीज़ें इसमें try करता हूँ कि आप learn करें और executions आप सीखें ठीड़े friends तो फिलाल इस lecture में इतना ही था